ओहो, लगता है बिग बॉस सच में इस साल काफ़ी ज़्यादा फास्ट चलने वाला है। अभी बिग बॉस बार बार कह रहे हैं हमें जनता को कंफ्यूज नहीं करना है, आपका जो है हमें सब सही से पहले से देखना है, be clear on what you want, और ये सारी चीज़ें जो बिग बॉस कह रहे हैं, लगता है कंटेस्टेंट्स ने इसे बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया है। तभी तो अभी दूसरे ही दिन बिग बॉस के घर के अंदर दूसरे ही दिन बन रहा है एक जोड़ा। वैसे दो भी बन सकते हैं, हाँ जी, प्यार के फूल दोनों साइड खिलते हुए नजर आ रहे हैं। एक साइड काफ़ी एविडेंट है, दूसरे साइड एकदम शुरुआत शुरुआत के दौर है। चलिए आपको बताते हैं क्या कुछ हो रहा है। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी करने। वेल, आपको बताते हैं आज के एपिसोड में आ, हमने कहीं ना कहीं देखा कि सुंबुल सुंबुल और शालीन में नज़दीकियाँ बढ़ते हुए नज़र आ रही है। एक तो दोनों ही नेबर्स हैं, यानी you know पड़ोसी है, आसपास के गांव में रहते, मतलब उनका जो आ, क्या बोल सकते हैं नेटिव है, आ, पास में ही है। उसके बाद अब आज के एपिसोड में हमने देखा पूल में फेंकने वाली बात, सुंबुल को उठा के शालीन ने पूल में फेंक दिया। फिर उसके बाद जो है सुंबुल और मान्या का जब फाइट हुआ था, यानी जब नॉमिनेशन की बारी आई थी, सुंबुल ने मान्या का नाम लिया था, मान्या काफ़ी नाराज़ थी, तो ऐसे हाथ रखा होता, हाथ झटक दिया था मान्या ने सुंबुल का। ये बात शालीन बताते हुए नज़र आ रहे थे और कहीं ना कहीं उन्हें ये चीज़ बुरी लगी कि सुंबुल के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। इनफैक्ट जब सुंबुल एक बहुत ही इमोशनल सा जो रैप सॉन्ग सुना रही थी, जो उनके डैड ने लिखा था बेटी के ऊपर, वो देखते वक्त कहीं ना कहीं शालीन के ऊपर कैमरा फोकस हो रहा था। शालीन को उसके बाद उन्होंने हग भी किया सुंबुल ने। दोनों जो है कहीं ना कहीं क्लोज आ रहे हैं, ये दिख भी रहा है। और सुंबुल को उठा दिया था शालीन ने बीच में, फिर शालीन ने भी सुंबुल को उठाया, नहीं पहले शालीन ने सुंबुल को उठाया, फिर सुंबुल ने भी शालीन को उठाया। ये सारी चीज़ें हुई। और उसके बाद आज के लाइव फीड में, अभी जो कुछ ही वक्त पहले लाइव फीड शुरू हुआ है, वहाँ पे भी मान्या, प्रियंका और सृजिता बात कर रहे हैं। वहाँ पे भी वो बात करें कि कहीं ना कहीं जब मान्या और सुंबुल के बीच लड़ाई हुई थी तब शालीन गुस्से से देख रहे थे टूवर्ड्स मान्या। तो मान्या को कहा कि कहीं ना कहीं इनके बीच क्लोजनेस बढ़ रही है और ये कपल हो सकते हैं। सो हाँ, दिख तो रहा है कि इनके बीच नज़दीकियाँ ज़रूर बढ़ रही है। कपल बनेंगे नहीं बनेंगे पता नहीं, लेकिन आग शायद दोनों तरफ लगती हुई नज़र आ रही है और लोग भी इसे सोशल मीडिया पर देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसके बारे में बातें भी कर रहे हैं। साथ ही साथ दूसरा कपल जो बन सकता है वो है गौतम और टीना का, जहां पे अगेन सृजिता के साथ और प्रियंका के साथ बात करी थी मान्या, तब उन्होंने बताया कि किस तरीके से आ, मान्या और पह, मान्या को पहले चिढ़ाया जा रहा था गौतम के नाम से, और अब दोनों जब बात कर रहे थे तो टीना को ये बात पसंद नहीं। आज के एपिसोड में हमने देखा दोनों के बीच लड़ाई भी हुई थी, सो कहीं ना कहीं उन्हें पसंद नहीं आ रहा है। सो टीना जो है नहीं चाहती कि गौतम मान्या से बात करिए, मान्या बात कर रही है, ये लाइव फीड में हमने देखा। साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि ठीक है, अगर इन दोनों को एक साथ रहना है, कपल बनना है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं यहाँ पे ये प्यार वगैरह करने नहीं आई हूँ, मैं यहाँ पे अपने दम पे आई हूँ, आगे जाऊँगी तो अपने दम पे जाऊँगी, मुझे किसी की कोई ज़रूरत नहीं है आगे बढ़ने के लिए, मैं यहाँ पे रिश्ता विश्ता किसी के साथ कुछ बनाने नहीं आई हूँ। तो यहाँ पे बातों बातों में उन्होंने गौरव और टीना का भी नाम लिया। तो क्या सुम्बुल शालीन और गौरव टीना का ये जो कपल है, दो couples है, क्या ये बहुत जल्द बनेंगे? क्या ये दोस्ती है या फिर नज़दीकियाँ बढ़ रही है, एक दूसरे के करीब आ रहे हैं? और क्या बिग बॉस को अब इस बार एक नहीं बल्कि दो दो कपल मिल जाएंगे और वो भी शो के काफ़ी स्टार्ट में? क्या है लगता है इस पर आपकी राय? कमेंट सेक्शन में बताना। सी यू.